Hi once again, I am Anil Kumar Yadav और आप देख रहे हैं channel can I help you online dot com. आज मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से यह बताऊंगा कि हम महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की साइट पर जाकर ssc का जो ऑफलाइन ऐप ऐप है हम उसे कैसे डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे और जो भी हमारी आने वाली प्रॉब्लम है, मीन्स हमें अपना जो भी एप्लीकेशन है इंस्टॉल करने के बाद जो जो प्रॉब्लम होती है हम उसे कैसे सॉल्व करेंगे इस, तो आप यही सीखेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और एक बात और कि जैसा कि मैंने आपको अपने मेरे पिछले वीडियो में बताया था कि हम ssc ऑफलाइन का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके उसे कैसे इंस्टॉल करके अपना फॉर्म फिल करेंगे, बट उसमें एक चीज़ नहीं थी कि आप उसमें जो भी आपके स्टूडेंट है आप उसमें उनका प्लेस ऑफ बर्थ मीन्स जन्म स्थान नहीं फिल कर सकते फिल कर सकते थे, उसका ऑप्शन उसमें नहीं दिया हुआ था। बट जो यह नया सॉफ्टवेयर है ssc ऑफलाइन का, इसमें आप जो भी स्टूडेंट के प्लेस ऑफ बर्थ है उनका जो उनका जो भी जो भी स्टूडेंट है उनका प्लेस ऑफ बर्थ है यह ऑप्शन ऐड किया हुआ है। तो आप क्या कीजिए, वह जो सॉफ्टवेयर है आप उसे अपने कंप्यूटर से पूरी तरह से इंस्टॉल कर दीजिए, मीन्स रिमूव कर दीजिए और आप स्टेट बोर्ड की साइट पर जाकर नया सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके इंस्टॉल कीजिए। तो उसके लिए क्या कीजिए, आप सबसे पहले गूगल में जाकर और यहाँ आप गूगल में जाकर टाइप कीजिए M S B S H S C और यहाँ पर वह टाइप करने के बाद यहाँ पर जो फर्स्ट लिंक दिया हुआ है Maharashtra state board of secondary and higher secondary, आप उस पर क्लिक कीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप for S S C sign in here पर, तो फिर आप अपने लॉगिन पेज पर जाइए और लॉगिन पेज पर जाने के बाद आप, आप अपना division, school index number, user name और पासवर्ड यहाँ पर फिल करके सबमिट की बटन पर क्लिक कीजिए कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर मैंने अपना पासवर्ड फिल किया और सबमिट की बटन पर क्लिक किया। सबमिट की बटन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि डाउनलोड सॉफ्टवेयर का जो ऑप्शन दिया हुआ है आप उस पर क्लिक कीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ssc ऑफलाइन एप्लीकेशन का जो टैब दिया हुआ है आप उस पर क्लिक कीजिए डाउनलोड के बटन पर, और डाउनलोड के बटन पर क्लिक करने के बाद यह फाइल आपकी सेव होने लगेगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यह सेव होने के बाद आप क्या कीजिए, आप उसे डाउनलोड होने दीजिए और तब तक आपका जो पुराना एप्लीकेशन था आप उसे अपने कंप्यूटर से अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो आपका जो भी आपने अपडेट का अपडेट का पैच मारा हुआ था उसे ssc exam एप्लीकेशन, फिर रैम सर्वर, फिर इमेज कटर, वह जितने भी हैं आप सभी उसे पूरी तरह से अपने कंप्यूटर से अनइंस्टॉल कर दीजिए, मीन्स कंट्रोल पैनल में जाके उसे रिमूव कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं। तो आप इस वीडियो को फॉलो कीजिए स्टेप बाय स्टेप, आप समझ जाएंगे।
तो यहाँ पर वैम्प सर्वर पे राइट क्लिक करके उसे भी अनइंस्टॉल कर दीजिए। और जो इमेज कटर का सॉफ्टवेयर है आप उसे भी पूरी तरह से अनइंस्टॉल कर दीजिए आप, आप अपने कंप्यूटर से। अब यहाँ पर यस पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर ओके पर क्लिक कीजिए। ओके पर क्लिक कर, करने के बाद आप रिफ्रेश कर लीजिए और रिफ्रेश करने के बाद आप क्या कीजिए, जो भी सॉफ्टवेयर आपने यहाँ से डाउनलोड किया है आप उसे क्या कीजिए, उसे ओपन करके जिस फोल्डर में वह डाउनलोड हुआ है आप उसे इंस्टॉल कीजिए आपके कंप्यूटर में। उस पर राइट क्लिक करके आप रन कीजिए उसे। आप यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, फिर से फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर रिपेयर पे क्लिक कीजिए, फिर नेक्स्ट पे, फिर फिनिश, फिर नेक्स्ट, यस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर दोनों चेक बॉक्स पे टिक कीजिए, नेक्स्ट कीजिए। इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी वैम्प सर्वर का सॉफ्टवेयर है वह आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पर आप ओपन कीजिए, ओपन पे क्लिक कीजिए और आप यहाँ पर यस पे क्लिक कीजिए। यस पे क्लिक करने के बाद फिनिश पे क्लिक कर दीजिए। फिनिश पर क्लिक करने के बाद आपका जो भी नेक्स्ट प्रोसेस है इमेज कटर का वो आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा और आप उसे भी इंस्टॉल कर लीजिए आप अपने कंप्यूटर में। अब आप देखिए अब आप देखेंगे कि आपके कंप्यूटर में जो ssc का Setup है वो इंस्टॉल हो जाएगा और आप उसे ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार से एक मैसेज मिलेगा। तो आप क्या कीजिए, आपका जो वैम्प सर्वर है उसे ऑनलाइन से ऑफलाइन कर लीजिए।
तो यहाँ पर वैम्प सर्वर पे क्लिक कीजिए, डबल क्लिक कीजिए तो आपको यहाँ पर नीचे देखेंगे कि बार में वैम्प सर्वर का आइकॉन दिखेगा। आप उस पर राइट आप उस पर लेफ्ट क्लिक करके पुट ऑनलाइन जहाँ पर लिखा हुआ है आप उसे वहाँ पर क्लिक कर दीजिए तो पुट ऑफलाइन हो जाएगा वहाँ पर। और फिर आप ssc ऐप पे क्लिक करके आपका जो भी लॉगिन करके उसे ओपन कर लीजिए। और लॉगिन करने के लिए सिर्फ आप लॉगिन का इस्तेमाल कीजिए, न कि पासवर्ड का। और यहाँ पर आप कैपिटल में एस या स्मॉल में एस टाइप कीजिए और आपका जो भी स्कूल का इंडेक्स नंबर है वो अंडरस्कोर वन वह टाइप करके आप लॉगिन कर सकते हैं। बट क्या कर बट कई लोगों को का बट कई लोगों को काफ़ी सारी समस्याएं आ रही है कि यह लॉगिन नहीं होता है। तो उसके लिए भी मैं आपको देखिए, जब जब मैंने लॉगिन किया तो यहाँ पर procedure S S C S S C update login does not exist. तो यह यह समस्या कई लोगों को आई और मुझे कई लोगों ने कॉल भी किया कि जब हम ssc ऐप ऐप का नया सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर, करते हैं तो हमें हमें ऐसा मैसेज आता है और वह सॉफ्टवेयर भी पूरी तरह से इंस्टॉल हुआ है हमारे कंप्यूटर में, तो इसका सोल्यूशन क्या है? तो फिर आ, मैं आपको बता दूं कि इसका सोल्यूशन क्या है। तो आप क्या कीजिए तो आप क्या कीजिए कि आप अपने कंप्यूटर से जो भी आपने नया एप्लीकेशन इंस्टॉल किया हुआ है, जो नया ssc एप्लीकेशन इंस्टॉल किया हुआ है और जो आपने पुराना रिमूव किया था अपने कंप्यूटर से, वह पूरी तरह से रिमूव नहीं हुआ होगा, इसीलिए यह आपको दिक्कत आ रही है। तो आप क्या कीजिए, आप फिर से कंट्रोल पैनल में जाइए, आप फिर से कंट्रोल पैनल में जाइए यहाँ पर और प्रोग्राम पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर प्रोग्राम एंड फीचर पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर जो भी आपके ssc exam application है आप उस पर राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल कीजिए, यहाँ पर यस कीजिए, यहाँ पर ओके। फिर यहाँ पर वैम्प सर्वर पे भी राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल कीजिए और यहाँ पर यस पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर ओके। और जो भी आपका इमेज कटर का सॉफ्टवेयर है आप उसे भी यहाँ पर उस पर राइट क्लिक करके उसे भी अनइंस्टॉल कर दीजिए आप अपने कंप्यूटर से। तो हम क्या कहते हैं, अनइंस्टॉल तो कर देते हैं बट वो पूरी तरह से अनइंस्टॉल नहीं होता। जो भी आपका पुराना सॉफ्टवेयर था ssc का, जिसमें प्लेस ऑफ बर्थ का ऑप्शन नहीं दिया हुआ था, इसलिए आपको वैसा एरर दिखा रहा था। तो अब मैं आपको पूरे डिटेल बता दूंगा। यह सभी जो भी सॉफ्टवेयर, अभी आपको तो यह लग रहा है कि आपने जो भी ssc का ओल्ड एप्लीकेशन था आपने उसे अपने कंप्यूटर से पूरी तरह से अनइंस्टॉल कर दिया है और आपने नया इंस्टॉल किया तो आपको उस प्रकार से आपको एरर शो हुआ। तो आप क्या कीजिए, आप अपने अगर आप विंडो सेवन या विंडो टेन, अगर आप window seven, window eight point one या विंडो एट यूज़ करते हैं तो माई My computer में जाकर, या तो फिर विंडो टेन है तो आप this P C पे क्लिक करके आप अपने सी ड्राइव में जा चाहिए। सी ड्राइव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि वैम्प करके लिखा होगा, वैम्प। तो आप इस वैम्प पे राइट क्लिक करके डिलीट कीजिए। और कभी कभी क्या होता है कि यह डायरेक्ट डिलीट नहीं होता है, तो फिर आप क्या कीजिए, इसे ओपन कीजिए और यहाँ से इसे सिलेक्ट करके इसे डिलीट कीजिए। अगर तब भी डिलीट ना हो तो यहाँ इसे एक एक ओपन करके आप इसे डिलीट कीजिए कुछ इस प्रकार से। अगर आपका डिलीट नहीं हुआ तो तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर वैम्प पे क्लिक करेंगे, राइट क्लिक। आप ध्यान रखिए वैम्प डब्ल्यू ए एम पी, आप इस पर राइट क्लिक कीजिए और डिलीट कीजिए। यह डिलीट करने के बाद आप रिफ्रेश कीजिए और फिर से आप अपना आपका जो नया ssc ऐप का सॉफ्टवेयर है आप अपने डाउनलोड सेक्शन में जाकर जहां पर वह जिस सेक्शन में डाउनलोड हुआ होगा आप वहां पर उसे आप वहां से उसे रन कीजिए फिर से। अभी आपका जो भी सॉफ्टवेयर था वह पूरी तरह से अनइंस्टॉल हो गया है आपके कंप्यूटर से। आ, आ, और आप इसे रन कीजिए। यहाँ पे यस, यहाँ पर नेक्स्ट, यहाँ पर फिर से next, next, install, repair, next, finish, next, I accept the agreement, next, next, yes, दोनों चेकबॉक्स पे क्लिक कीजिए, नेक्स्ट, इंस्टॉल, यहाँ पर ओपन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर फिनिश, यहाँ पर नेक्स्ट, फिर से यस, नेक्स्ट, यस, नेक्स्ट। ये आपका इमेज कटर का सॉफ्टवेयर है। यहाँ पर यस, फिनिश, फिनिश। अब आप इसे क्लोज करके आप रिफ्रेश कर लीजिए आपका कंप्यूटर। और यहाँ पर वैम्प सर्वर पे जो वैम्प सर्वर का आइकॉन आपको दिख रहा है आप उस पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर यस कीजिए। और यहाँ पर बॉटम में आप देखेंगे कि वैम्प सर्वर ऑफलाइन दिया हुआ है, तो आप उसे लेफ्ट क्लिक लेफ्ट आप अपने माउस से लेफ्ट क्लिक कीजिए इधर यहाँ पर, और यहाँ और यहाँ पर देखेंगे कि पुट ऑफलाइन पुट ऑनलाइन लिखा हुआ है, सॉरी पुट ऑनलाइन। तो आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो यह आप देखेंगे कि यहाँ पर पुट ऑन पुट ऑफलाइन हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर ssc ऐप पे क्लिक कीजिए। ssc ऐप पे क्लिक करने के बाद जो आपका लॉगिन पेज होगा वह ओपन हो जाएगा। आप अपना डिवीजन सिलेक्ट कीजिए मुंबई, और आपका स्कूल इंडेक्स नंबर यहाँ पर चूज कर लीजिए आप, और यहाँ पर आपका यूजर नेम, तो यहाँ पर और यहाँ पर अंडरस्कोर वन। और यहाँ पर क्योंकि आप यह ऑफलाइन Setup है तो आपको पासवर्ड की आवश्यकता नहीं है। आप यहाँ सबमिट पे क्लिक कीजिए। ये देखिए अब आपको किसी भी प्रकार से कोई भी एरर नहीं आएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप एक बार ध्यान रखिए, आप अपने कंप्यूटर के सी ड्राइव में जाकर जो वैम्प का फोल्डर है आप उसे भी डिलीट कीजिए अनइंस्टॉल करने के बाद, नहीं तो आपका Setup अच्छे से रन नहीं होगा। और फिर आप यहाँ पर फिल ऑफलाइन फॉर्म पर जाकर ये देखिए फिल ऑफलाइन फॉर्म, और आपको इसमें किसी भी प्रकार से पैच इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह सॉफ्टवेयर बिल्कुल ही नया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि फेब सेवनटीन ऑलरेडी लिखकर आ चुका है। तो यहाँ पर फिल ऑफलाइन फॉर्म पे क्लिक करेंगे हम और यहाँ पर देखेंगे कि सिक्स पॉइंट वन पर जो ऑप्शन है प्लेस बर्थ, यहाँ पर आप जन्म ठिकान तालुका व जिला शहर, तो यहाँ पर आप जो भी स्टूडेंट का आप फॉर्म फिल करेंगे आप उसका जन्म स्थान यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो यह नया ऑप्शन ऐड किया हुआ है इस सॉफ्टवेयर में। तो और फॉर्म कैसे भरते हैं यह तो मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था। अगर आप ने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं उसका लिंक मैं आपको यहाँ पर दे दूंगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके फॉर्म कैसे भरते हैं आप उसे और उसकी बैच फाइल कैसे बनाते हैं तो यह यह आप उस वीडियो में देख सकते हैं। और बैच फाइल बनाने के बाद हम उसे कैसे अपलोड करेंगे ऑनलाइन यह मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो जैसा कि मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और S S C offline setup का जो अपडेट वीडियो है, और मैं आपसे फिर मिलूंगा अपने एक नए वीडियो के साथ। यह वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।